C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक Nawa-e-urdu भाग एक। आइए सुनते हैं Nawa-e-urdu भाग एक का तेईसवां सबक।
तारुफ मसनवी। सफ़ा नंबर एक सौ पिछहत्तर।
मसनवी मुसलसल अशार के ऐसे मजमुए को कहते हैं जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं और हर शेर के काफिये अलग अलग होते हैं। मसनवी के अशार की तादाद मुकर्रर नहीं है। उर्दू में तवील और मुख्तसर दोनों तरह की मसनवियाँ लिखी गई हैं। तवील मसनवियों में मीर हसन की सहरुल बयान और दया शंकर नसीम की गुलजार नसीम बहुत मशहूर हैं। मसनवी में रज़म व बज़्म, हुस्न इश्क, पंद व नसीहत, मदह व हिजू, हर तरह के मौज़ूआत नज़्म किए जा सकते हैं। कदीम मसनवियों में ज़्यादातर इश्किया किस्से और मजहबी व अखलाक़ी मज़ामीन नज़्म किए गए हैं। इन इश्किया किस्सों में वो तमाम खसूसियात पाई जाती हैं जो नसरी दास्तानों में मिलती हैं। फ़ौक़ फ़ितरी अनासर के अलावा मसनवियों में उस ज़माने की तहज़ीब व मुआशरत की झलकियाँ भी मिलती हैं। हाली और आज़ाद के ज़माने से मसनवियों के असलूब और मौज़ूआत में नुमायाँ फ़र्क आया है। इसके बाद इसमें मुख्तलिफ़ मौज़ूआत व मसाइल नज़्म किए जाने लगे।
सफ़ा नंबर एक सौ छिहत्तर। मीर ग़ुलाम हसन हसन। तारुफ़ शायर मीर ग़ुलाम हसन हसन। सत्रह सौ अड़तीस ईस्वी से सत्रह सौ छियासी ईस्वी तक। मीर हसन के ख़ानदान के लोग ईरान से आकर दिल्ली में बस गए थे। इस ख़ानदान ने उर्दू ज़बान व अदब की बेशबहा खिदमात अंजाम दी। मीर हसन के वालिद मीर ग़ुलाम हुसैन ज़ाहिक अच्छे शायर थे। उनके बेटे मीर खलीक और उनके पोते मीर अनीस ने उर्दू शायरी में मरसिया गोई की नई राहें निकाली। मीर हसन कुछ दिनों तक मीर दर्द के शागिर्द रहे। जब दिल्ली से बहुत से लोगों का ताल्लुक़ टूटा तो मीर हसन के वालिद भी फैज़ाबाद चले गए। वहाँ से लखनऊ पहुँचे और वहीं इंतकाल किया। मीर हसन ने गज़लें भी लिखी हैं, लेकिन उनकी शोहरत का दारोमदार उनकी मसनवी सहरुल बयान पर है।
ये मसनवी मीर हसन ने इंतकाल से कुछ ही पहले मुकम्मल की थी। सहरुल बयान की शोहरत और मकबूलियत के सामने दूसरे बहुत से शोरा की मसनवियाँ और ख़ुद मीर हसन की दूसरी मसनवियाँ मांद पड़ गईं। मंज़र निगारी, वाक़या निगारी और किरदार निगारी को दिलचस्प और मुतहर्रिक शक्ल में पेश करने और कहानी को मरबूत तरीक़े से बयान करने में मीर हसन को ख़ास महारत हासिल थी। उनकी मसनवी मुख्तलिफ़ अशिया और मज़ाहिर के ज़िक्र से भरी हुई है। यही वजह है कि मसनवी की कहानी अगरचे बिल्कुल ख़याली है, लेकिन उसके वाक़यात और किरदार जीते जागते और हमारी दुनिया के बासी मालूम होते हैं। सफ़ा नंबर एक सौ सतहत्तर। Dastan Shahzade Ke Ghayab Hone Ki और गम से माँ बाप और सबके हालत तबाह करने की। शायर मीर ग़ुलाम हसन हसन।
यहाँ का तो किस्सा मैं छोड़ा यहाँ, ज़रा अब सुनो गम ज़दों का बयां। करूँ हाल हिजरां ज़दों का रक़म, कि गुज़रा जुदाई से क्या उन पे गम। खुली आँख जो एक की वहाँ कहीं, तो देखा कि वो शहज़ादा नहीं। ना है वो पलंग और ना वो माहरू, ना वो गुल है उस जा, ना वो उसकी बू। रही देख ये हाल हैरान कार, कि ये क्या हुआ, हाय परवरदिगार। कोई देख ये हाल रोने लगी, कोई गम से जी अपना खोने लगी। कोई बिलबिलाती सी फिरने लगी, कोई ज़ाफ हो हो के गिरने लगी। कोई सर पे रख हाथ दिलगीर हो, गई बैठ मातम की तस्वीर हो। कोई रख के ज़ेरे ज़न खदा छड़ी, रही नरगिस आसा खड़ी की खड़ी। रही कोई उंगली को दांतों में ताब, किसी ने कहा घर हुआ ये खराब। किसी ने दिए खोल सुंबुल से बाल, तपाचूं से जूं गुल किए सुर्ख गाल। न बन आई कुछ उनको इसके सिवा, कि कहिए ये अहवाल अब शह से जा। सुनी शह ने अलकिस्सा जब ये खबर, गिरा खाक पर कह के हाय पिसर। कलेजा पकड़ माँ तो बस रह गई, कली की तरह से बेकस रह गई।
कहा शह ने, वहाँ का मुझे दो पता, अजीजो, जहाँ से वो यूसुफ गया। गए ले वो शह को लबे बाम पर, दिखाया कि सोता था यहाँ सेम पर। यही थी जगह वो जहाँ से गया, कहा, हाय बेटा, तू यहाँ से गया। मेरे नौजवान मैं किधर जाऊँ पीर, नज़र तूने मुझ पर न की बेनजीर। अजब बहरे गम में डुबोया हमें, गरज जान से तूने खोया हमें। करूँ इस कयामत का क्या मैं बयां, तरक्की में हर दम था शोर फ़गां। लबे बाम कसरत जो यकसर हुई, लबे बाम कसरत जो यकसर हुई, तिले की ज़मीं सारी ऊपर हुई। शब आधी वो जिस तरह सोते कटी, रही थी जो बाकी सो रोते कटी। शब आधी वो जिस तरह सोते कटी, रही थी जो बाकी सो रोते कटी।
सफ़ा नंबर एक सौ अठहत्तर। मश्क। लफ्ज़ मानी। हिजरां ज़दा।
जुदाई का मारा हुआ।
रक़म।
तहरीर, इसके माने रुपया पैसे के भी होते हैं।
माहिरू।
चाँद जैसे चेहरे वाला।
जा।
जगह।
ज़ाफ़।
कमजोरी।
दिलगीर।
मखमूम, रंजीदा, गमगीन, दिल गिरफ्ता।
ज़नख़दा।
थोड़ी।
सुंबुल।
एक किस्म की खुशबूदार बेल।
पिसर।
बेटा।
बेकस।
मुरझाना।
बाम।
बाला खाना कोठा।
सेमबर।
चांदी जैसे बदन वाला।
पीर।
बूढ़ा।
शोर फ़गां।
बुलंद आवाज़ से रोना।
सफ़ा नंबर एक सौ उनासी। गौर करने की बात।
मीर हसन की ये मसनवी तकरीबन 200 साल पुरानी है। इसकी खूबी, इसकी सादगी और जादू बयानी है। इसीलिए इसका नाम सहरुल बयान रखा गया है। इस मसनवी में एक ऐसे बादशाह का ज़िक्र है जिसकी कोई औलाद नहीं थी। बहुत मिन्नतों मुरादों के बाद उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जो बहुत ही खूबसूरत था, इसलिए उसका नाम बेनज़ीर रखा गया। नजूमियों के कहने के मुताबिक शहजादे के लिए बारह साल खतरनाक थे, इसलिए उसे खुले आसमान के नीचे नहीं जाना था। खुदा का करना ऐसा हुआ कि बारह साल पूरे होने से चंद घड़ियाँ पहले शहजादा अपने साथियों के साथ छत पर जाकर सो गया और एक परी उसकी खूबसूरती की वजह से उस पर आशिक हो गई और उसे उड़ा कर ले गई। आपके निसाब में इससे आगे का इक़्तिबास शामिल है, जिसमें शहजादे के गायब होने के बाद महल के अंदर जो आहो फ़गां का तूफ़ान उठा, उसकी अक्कासी बहुत पुरअसर अंदाज में की गई है।
सफ़ा नंबर एक सौ अस्सी। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक।
माहरो और गुलरो के अल्फाज किसके लिए और किस शेर में इस्तेमाल हुए हैं?
सवाल नंबर दो।
सर पे हाथ रख के बैठना और दांतों में उंगली दबाना के क्या माने हैं?
सवाल नंबर तीन।
तले की ज़मीन सारी ऊपर हुई, इस मिसरे का क्या मतलब है?
सवाल नंबर चार।
शहजादे के गायब होने पर कनीज़ों ने किस तरह अपने गम का इजहार किया है, अपने अल्फाज में लिखिए।
अमली काम।
उस्ताद की मदद से शेरों की बुलंद ख्वानी कीजिए।
इन मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। कुछ बन न आना, दांतों में उंगली दबाना, खड़ी की खड़ी रह जाना।
मसनवी के किस शेर में कौन सी तलमीह इस्तेमाल की गई है, उसे लिखिए।
इस मसनवी के ऐसे शेरों की निशानदेही कीजिए जिनमें सनत तशबीह हो और ये भी लिखिए कि किस चीज़ को किस चीज़ से तशबीह दी गई है। ख़त्म शुद।
इसी के साथ Nawa-e-urdu भाग एक का तेईसवां और आखिरी सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसी के साथ Nawa-e-urdu भाग एक किताब भी ख़त्म हुई। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.